नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS के इस नई वीडियो में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जून 2024 में यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है और इस प्रारंभिक परीक्षा को आप क्वालिफाई कर सके, इसी को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए एक सीरीज की शुरुआत की है, जिस सीरीज का नाम है target UPSC prelims 2024 current affairs revision series. इस सीरीज को हमने कई सेगमेंट्स के अंतर्गत बांटा है, जैसे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी खंड है, जैसे आपके सामने अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड आएगा, कला एवं संस्कृति खंड आएगा और उसी तरह से पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी खंड भी आएगा। इन सभी खंडों के अंतर्गत हमने कई प्रोग्राम निर्धारित किए हैं ताकि एक वर्ष की संपूर्ण घटनाओं को हम इन प्रोग्राम्स के अंतर्गत समेट सकें और आपकी तैयारी को एक संपूर्णता प्रदान की जा सके। आज हम जिस सेगमेंट पर चर्चा करने वाले हैं वो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से जुड़ा हुआ है। तो इसके अंतर्गत हम ये इस टॉपिक का पहला एपिसोड है और इसमें कई एपिसोड आने वाले हैं, तो कुछ खबरों को इसके अंतर्गत समेटा जाएगा और कुछ को आने वाले प्रोग्राम्स के अंतर्गत। तो चलिए आज के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और आज की पहली खबर को देखते हैं। पहली खबर बहुत चर्चा में पिछले वर्ष रही है, जिसका नाम है रिवर सिटीज अलायंस। क्या है ये रिवर सिटीज अलायंस? राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन ने राष्ट्रीय शहरी कार्य संस्थान यानी national institute of urban affairs के सहयोग से रिवर सिटीज अलायंस की एक वैश्विक संगोष्ठी यानी आप कह सकते हैं एक सम्मेलन का आयोजन किया। इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या रहा? उद्देश्य रहा है शहरी नदियों के प्रबंधन हेतु बेहतर अभ्यासों पर चर्चा करना, यानी जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उन पर चर्चा करना और उन पर चर्चा करके सीखने का एक मंच प्रदान करना और उन योजनाओं को सतत शहरी विकास में जोड़ा जा सके, इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा है। किसके द्वारा ये शुरू की गई है? संयुक्त पहल है किसकी? जल शक्ति मंत्रालय की और आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है। अगर हम इसके व्यापक उद्देश्यों की बात करें तो ये नदी शहरों को जोड़ेगी। नदी शहरों को जोड़ना इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है और सतत नदी केंद्रित विकास पर ध्यान केंद्रित करना। जब हम बात करते हैं नदी शहर, तो नदी शहर का क्या मतलब हुआ? नदी शहर का मतलब ऐसे शहरों से है जो किसी न किसी महत्वपूर्ण नदी के किनारे पर स्थित हैं। इन सभी शहरों में एक सतत आर्थिक विकास की नींव डाले जा सके, इसी के अंतर्गत रिवर सिटीज अलायंस की एक परिकल्पना प्रस्तुत की गई है। यह अलायंस तीन व्यापक विषयों पर आधारित है। कौन-कौन से विषय हैं? एक नेटवर्किंग, यानी इन सभी नदी शहरों में एक नेटवर्किंग की बेहतर व्यवस्था खड़ी करना, कैपेसिटी बिल्डिंग करना और तकनीकी सहायता प्रदान करना, टेक्निकल असिस्टेंस देना। नवंबर 2021 में 30 सदस्य शहरों के साथ ये शुरू हुआ था और अलायंस का विस्तार पूरे भारत में 110 नदी शहरों और डेनमार्क के एक अंतर्राष्ट्रीय सदस्य शहर तक हो चुका है। इसी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को भी आपको जानना जरूरी है। क्या है वह महत्वपूर्ण तथ्य? रिवर सिटीज अलायंस का विस्तार करके अब इसे ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस कर दिया गया है। यानी पहले ये केवल राष्ट्र के नदी शहरों को तक सीमित था, अब इसने अलग अलग देशों के इतने नदी शहरों को जोड़ लिया है कि इसको ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस के रूप में डेवलप कर दिया गया है। कहाँ घोषणा की गई थी ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस की? ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस की शुरुआत भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नेतृत्व में, इसकी लीडरशिप में दुबई में हुई कॉप 28 की बैठक में की गई थी। आप जानते हैं कॉप 28 की बैठक United Nation Framework Convention on Climate Change के तहत दुबई में आयोजित हुई थी नवंबर दिसंबर 2023 में। वहीं पर इसकी घोषणा की गई, वहीं पर इसको स्थापित किया गया, जिसमें नेशनल राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन की महत्वपूर्ण भूमिका हुई। यह अलायंस 11 देशों के 275 से अधिक वैश्विक नदी शहरों, अंतर्राष्ट्रीय वित्त पोषण एजेंसियां यानी जो फंडिंग एजेंसियां हैं और ज्ञान प्रबंधन भागीदारों को शामिल करता है। यानी अपने आप में एक बहुत बड़ी पहल के रूप में ये सामने आया है। क्या काम करेगा ये, किस तरह के कदमों का परिचायक है? ये वस्तुतः नदी संरक्षण और सतत जल प्रबंधन की दिशा में वैश्विक प्रयासों में एक महत्वपूर्ण कदम का परिचायक है रिवर सिटीज अलायंस, खासतौर से ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस के रूप में जब से ये डेवलप हुआ है। वहीं से जलवायु परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक प्रयासों में भी एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में देखा जा रहा है। यहाँ पर हमें राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के बारे में भी सामान्य तथ्यों को जान लेना चाहिए। क्या तथ्य है? इस मिशन की शुरुआत कब की गई थी? 12 अगस्त 2011 को। किस तरह से शुरुआत हुई थी? 12 अगस्त 2011 को सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक पंजीकृत सोसाइटी के रूप में इसको स्थापित किया गया था। इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? महत्वपूर्ण उद्देश्य है गंगा नदी के प्रदूषण को कम करना और इसका कायाकल्प सुनिश्चित करना ताकि इसको प्रदूषण मुक्त बनाया जा सके गंगा नदी को। गंगा नदी के जीर्णोद्धार, उसके संरक्षण और प्रबंधन के लिए राष्ट्रीय परिषद द्वारा कार्यान्वित इसको किया जा रहा है, जिसे राष्ट्रीय गंगा परिषद भी कहा जाता है। और राष्ट्रीय गंगा परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? ये महत्वपूर्ण तथ्य है, प्रधानमंत्री द्वारा इस परिषद की अध्यक्षता की जाती है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं भारत में गंगा नदी के कायाकल्प के लिए जो अन्य पहले हैं वे कौन कौन सी पहले हैं, उनके बारे में भी कुछ सामान्य तथ्यों को जान लेना बेहद महत्वपूर्ण है। क्या तथ्य हैं? नमामि गंगे कार्यक्रम। क्या कार्यक्रम है? ये एक एकीकृत यानी इंटीग्रेटेड संरक्षण मिशन है। इसे कब शुरुआत की गई थी इसकी? जून 2014 में केंद्र सरकार द्वारा फ्लैगशिप कार्यक्रम के रूप में इसको अनुमोदित किया गया था, अप्रूवल प्रदान किया गया था। इसका मकसद क्या है? मकसद है प्रदूषण के प्रभावी उन्मूलन, यानी प्रदूषण को समाप्त करने की प्रक्रिया की शुरुआत करना और अंतर्राष्ट्रीय, माफ कीजिएगा, राष्ट्रीय नदी गंगा के संरक्षण और कायाकल्प के दोहरे उद्देश्यों को प्राप्त करना, यानी इसके दोहरे उद्देश्य हैं। राष्ट्रीय गंगा कायाकल्प के अन्य कार्यक्रम कौन कौन से हैं? राष्ट्रीय जल मिशन, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, स्वच्छ गंगा कोष, भुवन गंगा वेब ऐप, अपशिष्ट निपटान पर प्रतिबंध गंगा कायाकल्प के अन्य कार्यक्रम हैं। इनके बारे में भी एक सामान्य परिचय आपको मिल गया है। आज की हमारी अगली खबर क्या है? अगली खबर है प्रवासी प्रजातियों पर अभिसमय, यानी कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज। चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है कि पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने यूएनईपी, जिसके अंतर्गत प्रवासी प्रजातियों पर अभिसमय आता है, उसके सहयोग से इन सभी, यानी जो देश शामिल हैं कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज के अंतर्गत जितने भी पक्षकार देश हैं, उनकी एक बैठक आयोजित की है। बैठक क्या कहती है? बैठक में यह मध्य एशियाई फ्लाईवे में प्रवासी पक्षियों और उनके आवासों के संरक्षण पर केंद्रित है। अब यहाँ पर एक शब्द आया है, शब्द क्या है? मध्य एशियाई फ्लाईवे। मध्य एशियाई फ्लाईवे के बारे में हम संपूर्ण तथ्यों को जानेंगे, लेकिन इसकी एक सामान्य स्थिति आप ये देख लीजिए कि इसकी शुरुआत उत्तरी साइबेरिया के आर्कटिक क्षेत्र से लेकर के भारत के दक्षिणी हिस्से में हिंद महासागर तक इसकी शुरुआत होती है और लगभग 30 देशों को ये पूरा मध्य एशियाई फ्लाईवे कवर करता है। सामान्यतः फ्लाईवे के रूप में किसको परिभाषित किया जाता है? एक ऐसे क्षेत्र को, एक ऐसे ज्योग्राफिकल रीजन को परिभाषित किया जाता है जहां पर एक सिंगल या ग्रुप ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज अपने एनुअल साइकिल को, अपने वार्षिक चक्र को पूरा करते हैं, जिसके अंतर्गत न केवल में उन स्थानों पर ठहरते हैं बल्कि प्रजनन भी करते हैं। तो इस तरह के पूरे विश्व में लगभग ऐसा माना जाता है कि नाइन फ्लाईवेज हैं, जिनमें से एक फ्लाईवे मध्य एशियाई फ्लाईवे है। तो इसी के संरक्षण मध्य फ्लाई एशियाई फ्लाईवे में प्रवासी पक्षियों और उनके आवासों के संरक्षण प्रयासों पर यह केंद्रित है। बैठक में Armenia, Bangladesh, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Kuwait सहित 11 देशों ने भाग लिया और वस्तुतः मध्य एशियाई फ्लाईवे में लगभग 30 देशों की अवस्थिति पड़ती है। वहीं बैठक में प्रतिनिधियों ने मध्य एशियाई फ्लाईवे पर एक संस्थागत ढांचे का निर्माण करना, यानी एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर का निर्माण करना और कार्य योजना को करने हेतु एक मसौदा रोड मैप पर सहमति व्यक्त की है। इसके बारे में ये कुछ सामान्य तथ्य है। कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज यानी प्रवासी प्रजातियों पर अभिसमय के बारे में कुछ सामान्य तथ्यों को भी हमें जान लेना चाहिए। यह यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी पर्यावरण कार्यक्रम जो संयुक्त राष्ट्र का है, उसके तहत एक अंतर सरकारी संधि है जिसे बोन कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है। इस पर वर्ष उन्नीस सौ उनासी में हस्ताक्षर किए गए थे और ये लागू कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में इसको लागू किया गया था। अगर हम इसके बात करें कि इसमें कितने पक्षकार हैं तो लगभग 133 पक्षकार 1 मार्च 2022 तक इसमें शामिल हो चुके थे और भारत भी इसका एक पक्षकार है। सब पक्षकार का मतलब भारत इसका एक सदस्य है। तो भारत इसका कब से सदस्य है? वर्ष उन्नीस सौ से सदस्य है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है स्थलीय, समुद्री और एवियन यानी उड़ने वाले प्रवासी प्रजातियों को उनकी सीमा में संरक्षित करना इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है। और ये जो पूरी व्यवस्था है, एक कानूनी नींव रखती है। किसकी नींव रखती है? वैश्विक स्तर पर संरक्षण उपायों को संचालित करने के लिए कानूनी नींव ये रखता है convention on migratory species. Bharat और सीएमएस के बारे में जो सामान्य तथ्य हैं उनको भी जान लेना चाहिए। भारत ने साइबेरियन क्रेन को उन्नीस सौ अट्ठानवे में, समुद्री कछुए को 2007 में, ड्यूगोंग को 2008 में और रैप्टर को वर्ष 2016 की संरक्षण और प्रबंधन पर सीएमएस के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। भारत दुनिया के भूमि क्षेत्र का 2.4% समेटता है और यहाँ पर ज्ञात वैश्विक जैव विविधता का लगभग 8% का योगदान माना जाता है। यानी भारत का जो वैश्विक भू क्षेत्र का केवल भारत 2.4% माना जाता है, 2.4% को कवर करता है, लेकिन यहाँ पर जो वैश्विक जैव विविधता है उसका 8% निवास करता है। यानी भारत में जैव विविधता जो है बहुत समृद्ध प्रकार की है। भारत कई प्रवासी प्रजातियों को अस्थायी आश्रय भी प्रदान करता है। कौन-कौन सी प्रजातियां हैं? जैसे अमूर फाल्कन है, बार हेडेड गीज है, ब्लैक नेक्ड क्रेन है, समुद्री कछुए है, ड्यूगोंग है, हम्प बैक व्हेल है, इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। मध्य एशियाई फ्लाईवे के बारे में कुछ सामान्य तथ्यों को जान लेना एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण रहेगा। क्या सामान्य तथ्य हैं? पक्षियों के लिए एक प्रमुख प्रवासी मार्ग है मध्य एशियाई फ्लाईवे, जो आर्कटिक महासागर से हिंद महासागर तक करीब 30 देशों तक फैला हुआ है। फ्लाईवे में अपने वार्षिक चक्र के दौरान पक्षियों के एक समूह द्वारा इसको उपयोग किया जाता है। इसमें उनके प्रजनन क्षेत्र और ठहराव क्षेत्र शामिल होते हैं। सीएमएस यानी कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज सचिवालय ने पक्षियों के प्रवास के संबंध में वैश्विक स्तर पर 9 प्रमुख फ्लाईवे की पहचान की है। अगली खबर देखते हैं। अगली खबर क्या है? कार्बन सीमा समायोजन तंत्र। ये एक महत्वपूर्ण खबर है और इस पर प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। क्या है ये? यूरोपीय संघ ने घोषणा की है। यूरोपीय संघ यानी जो यूरोप का एक महत्वपूर्ण संगठन है और इसमें 27 देश शामिल है। तो यूरोपीय संघ ने घोषणा की है कि कार्बन सीमा समायोजन यंत्र यानी कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म गैर हरित यानी नॉन ग्रीन या पर्यावरणीय रूप से अस्थिर प्रौद्योगिकियों, जो अनस्टेबल टेक्निक्स है, टेक्नोलॉजी है, उसका उपयोग करके बनाए गए सामानों के आयात पर कार्बन टैक्स लगाएगा। यानी अगर किसी भी सामान का निर्माण गैर हरित प्रौद्योगिकी के आधार पर होती है, ऐसी प्रौद्योगिकी के आधार पर होता है जो पर्यावरण रूप से हानिकारक है, पर्यावरणीय रूप से नुकसान पहुंचाती है पर्यावरण को, अस्थिर प्रौद्योगिकी पर आधारित है, तो ऐसे सामानों के उपयोग ऐसे सामानों के आयात पर कार्बन टैक्स लगाएगा। कौन लगाएगा? कार्बन सीमा समायोजन यंत्र। ये वर्ष, ये अक्टूबर 2023 में पेश किया गया और CBAM यानी कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म 1 जनवरी 2026 से यूरोपीय संघ में चुनिंदा आयातों पर 20 से 35 प्रतिशत का कर लगाएगा। ये व्यवस्था इसके अंतर्गत की जाएगी। तो ज़ाहिर सी बात है कि इस पर कुछ अलग अलग देशों के आयातों पर भी प्रभाव पड़ेगा। क्या प्रभाव पड़ेगा? इसी के अंतर्गत आपको फिट 455 इन 2030 पैकेज के बारे में भी जानना चाहिए। ये क्या है? CBAM यानी जो हम कहते हैं कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, ये वस्तुतः फिट 455 इन 2030 पैकेज का एक घटक है। तो ये क्या है? वर्ष 1990 के स्तर की तुलना में वर्ष 2030 तक green house gas green green house gas उत्सर्जन में कम से कम 25 प्रतिशत की कटौती करके यूरोपीय जलवायु कानून का पालन करने की यूरोपीय संघ की रणनीति है। यानी ये यूरोपीय संघ की रणनीति को प्रदर्शित करता है, जो कहती है कि वर्ष दो उन्नीस सौ नब्बे के स्तर की तुलना में वर्ष 2030 तक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कम से कम वो 55 प्रतिशत की कटौती करेगा, ताकि यूरोपीय जलवायु कानून का पालन करने की एक परिस्थिति का निर्माण हो सके। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि यह सुनिश्चित करके कार्बन को, कार्बन उत्सर्जन को कम करना है कि आयातित सामान यूरोपीय संघ के भीतर उत्पादित उत्पादों के समान कार्बन लागत के अधीन हो, यानी जिन सामानों का आयात किया जा रहा है वे भी कार्बन कानूनों के अधीन लाए जाएँ और इसलिए उन पर कुछ टैक्स लगाने की जरूरत है और इसी के लिए CBAM जैसे यंत्र को, जैसे तंत्र को, मैकेनिज्म को खड़ा करने की बात है। यह गैर यूरोपीय संघ के देशों को और अधिक कड़े पर्यावरणीय नियमों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित कर सकता है। प्रोत्साहित कैसे करेगा? प्रोत्साहित इसलिए करेगा कि अगर आयातित ऐसी अस्थिर प्रौद्योगिकी पर कोई आधारित सामान है जिसके आयात पर भारी टैक्स लगाया जाएगा तो ज़ाहिर है कि उसकी कीमत बढ़ेगी और कीमत बढ़ने के साथ उसकी मांग भी नकारात्मक रूप से प्रभावित हो सकती है। तो इससे हरित टेक्नोलॉजी अपनाने के प्रति लोगों में रुझान, देशों में रुझान बढ़ेगा। वैश्विक कार्बन उत्सर्जन में कमी आने की भी इसके कारण संभावना बनती है। यह कंपनियों को पर्यावरण संबंधी कम सख्त नियमों वाले देशों में स्थानांतरित होने से रोककर कार्बन उत्सर्जन को रोक सकता है। CBAM से उत्पन्न राजस्व का उपयोग यूरोपीय संघ की जलवायु नीतियों का समर्थन करने के लिए किया जाएगा। अन्य देश भी हरित ऊर्जा के उपयोग को प्रोत्साहित कर सकते हैं। भारत द्वारा यूरोपीय संघ को किए जाने वाले निर्यात पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है। क्यों संभावना है? क्योंकि भारत द्वारा यूरोपीय संघ को लोह अयस्क और इस्पात का निर्यात किया जाता है, जिन पर उन्नीस दशमलव आठ से लेकर बावन दशमलव सात तक कार्बन कर लगाए जाने पर व्यापार पर काफी प्रभावी प्रभाव पड़ने की संभावना है। वर्ष 2026 से यूरोपीय संघ इस्पात, एल्यूमिनियम, सीमेंट, उर्वरक, हाइड्रोजन और विद्युत की हर खेप पर कार्बन कर वसूलना शुरू कर देगा। तो इस सबसे निष्कर्ष क्या निकलता है? निष्कर्ष ये निकलता है कि सीबीएएम यानी कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म आयातित वस्तुओं से कार्बन उत्सर्जन को कम करने और एक निष्पक्ष व्यापार वातावरण बनाने की एक महत्वपूर्ण नीति है। अन्य देशों को सख्त पर्यावरणीय नियमों और वैश्विक कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए प्रोत्साहित ये कर सकता है। ये इससे निष्कर्ष निकलता है, ये इससे कंक्लूजन निकलता है। आज की अपनी अगली खबर को देखते हैं। अगली खबर हमारी एक वाटर फुटप्रिंट से जुड़ी हुई है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ा हुआ है। खबर का क्या नाम है? एआई का वाटर फुटप्रिंट। क्या बात कहती है ये? बहु प्र, बहुमुखी प्रतिभा और स्वचालन क्षमता से पूर्ण open AI, artificial intelligence, chat GPT जैसे एआई उपकरणों की बढ़ती लोकप्रियता के साथ ही पर्यावरण पर उनके प्रभावों को लेकर चिंता जताई जा रही है। यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जैसे जैसे विकास होता जा रहा है तो उस विकास के कारण, उस लोकप्रियता के कारण पर्यावरण पर उनके प्रभाव को लेकर भी बात होने लगी है, उस पर चिंता जताई जाने लगी है। हालिया अध्ययन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल के वाटर फुटप्रिंट पर प्रकाश डाला गया, जिसमें डेटा केंद्रों के रखा रखाव यानी डेटा केंद्रों का जो विकास किया जाता है तो डेटा केंद्रों के रखरखाव और इन मॉडलों को प्रशिक्षित करने के लिए आवश्यक जल की मात्रा को चिन्हित किया गया है। यानी डेटा केंद्रों के रखरखाव के अंतर्गत और इन मॉडलों को प्रशिक्षित करने के लिए जो आवश्यक जल की मात्रा है उसके अंतर्गत आवश्यक जल की मात्रा को चिन्हित किया गया है और एआई के वाटर प्रिंट के बारे फुटप्रिंट के बारे में कुछ तथ्यों पर प्रकाश डाला गया है। यह जल की वह मात्रा है जिसका उपयोग विद्युत उत्पन्न करने और AI model, artificial intelligence model को चालित रखने वाले डेटा केंद्रों की शीतलन यानी यानी उन्हें ठंडक प्रदान करने के लिए किया जाता है। इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखते हैं। इसमें कहा गया है कि दो घटकों में विभाजित किया जा सकता है इसे, एक जल की प्रत्यक्ष खपत और दूसरी जल की अप्रत्यक्ष खपत। जल की प्रत्यक्ष खपत की जब हम बात करते हैं तो जल की प्रत्यक्ष खपत से आशय है उस जल से है जो डेटा सेंटर सर्वरों की शीतलन प्रक्रिया के दौरान वाष्पीकृत हो जाता है या फिर अपशिष्ट के रूप में निकलता है। इसका मतलब है प्रत्यक्ष खपत। और अप्रत्यक्ष खपत का संबंध उस जल से है जिसका उपयोग डेटा सेंटर सर्वरों को ऊर्जा प्रदान करने हेतु विद्युत उत्पादन करने में किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस का हमारी अगली खबर है और इसके बारे में भी कुछ सामान्य खबरों के बारे, सामान्य तथ्यों के बारे में हम पता करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? 22 मई को मनाया जाता है। वर्ष 2023 की क्या थीम रही? समझौते से कार्रवाई तक जैव विविधता का पुनर्निर्माण। इसका मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है? इसका मकसद है पृथ्वी पर जीवन को बनाए रखने के लिए जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना, इसमें लोगों में अवेयरनेस बढ़ाना। जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं पर वैश्विक मूल्यांकन रिपोर्ट लगभग 10 लाख प्रजातियों के विलुप्त होने के जोखिम पर प्रकाश डालती है, उनके एक्सटिंक्ट होने पर प्रकाश डालती है। तो ये एक महत्वपूर्ण रिपोर्ट है। जैव विविधता संकट को दूर करने के लिए कुनमिंग मॉन्ट्रियल जैव विविधता फ्रेमवर्क को जैव विविधता अभिसमय के पार्टियों के बारहवें सम्मेलन वर्ष 2022 में अपनाया गया था। ये फ्रेमवर्क वर्ष 2030 के लिए महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित करता है और जैव विविधता के संरक्षण, कंजर्वेशन, बहाली और सतत उपयोग के लिए एक रोड मैप भी प्रदान करता है। भारत में अब इस जैव विविधता प्रबंधन के बारे में कुछ सामान्य तथ्यों को हम देखेंगे। भारत में पीबीआर और जैव विविधता प्रबंधन, पीबीआर का क्या मतलब हुआ? People's biodiversity register. People biodiversity register के अद्यतन यानी उसको अपडेट करने और सत्यापन हेतु यानी उसको वेरीफाई करने राष्ट्रीय अभियान गोवा में मई 2023 में शुरू किया गया। कहाँ किया गया? गोवा में शुरू किया गया था। किसके लिए राष्ट्रीय अभियान था? पीबीआर यानी पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर को अप अपडेट करने और उसको वेरीफाई करने के लिए। यह भारत की समृद्ध जैव विविधता के प्रलेखन यानी डॉक्यूमेंटेशन और संरक्षण यानी कंजर्वेशन में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। यह केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। अभी तक देश में दो लाख सड़सठ हजार छह सौ आठ पीबीआर तैयार किए जा चुके हैं। इसके बारे में कुछ सामान्य तथ्यों को भी जानने का प्रयास करते हैं। जैव विविधता के विभिन्न पहलुओं के एक व्यापक रिकॉर्ड के रूप में कार्य करता है। कौन? पीबीआर। इसमें आवासों का संरक्षण, भूमि संरक्षण, लोक किस्में, कृषि उपप्रजातियां, सब स्पीसीज, घरेलू पशुओं की नस्लें और सूक्ष्म जीव शामिल हैं। जैव प्रबंधन समितियां जैव प्रबंधन के अंतर्गत विशेष बायोडायवर्सिटी प्रबंधन के अंतर्गत विशेष भूमिका रखती हैं। इसके सामान्य तथ्यों को जानना उचित रहेगा। जैव विविधता प्रबंधन समितियां जैव विविधता अधिनियम 2002 के तहत जैव विविधता के संरक्षण, टिकाऊ उपयोग और प्रलेखन यानी डॉक्यूमेंटेशन को बढ़ावा देने के लिए बनाई गई हैं। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में स्थानीय निकाय बीएमसी यानी बायोडायवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटीज का गठन करती है। कौन गठन करती है? जो हमारे यहाँ स्थानीय निकाय हैं उनके द्वारा इसका गठन किया जाता है। जैव प्रबंधन समितियों का गठन उन्हीं के द्वारा किया जाएगा। भारत में जैव विविधता प्रबंधन की स्थिति पर सामान्य तथ्यों को जानना आपके लिए उपयुक्त रहेगा। एग्जामिनेशन के हिसाब से हमने पहले भी बताया कि पृथ्वी के केवल 2.4% भूमि क्षेत्र के साथ भारत दुनिया में दर्ज प्रजातियों का लगभग 8% हिस्सा है, यानी 8% की जो जैव विविधता है प्रजातियों को लेकर के वो भारत में पाई जाती है, भले ही उसका भूमि क्षेत्र वैश्विक भूमि क्षेत्र का केवल 2.4% हो। विश्व के 36 जैव विविधता हॉट स्पॉट में से 4 भारत में हैं। कौन-कौन से हैं? एक है हिमालय।
दूसरा है पश्चिमी घाट, तीसरा इंडो बर्मा क्षेत्र और चौथा है सुंडालैंड। ये आप हिमालय की अवस्थिति देख सकते हैं, ये पश्चिमी घाट है जिसका विस्तार श्रीलंका तक है। तीसरा इंडो बर्मा क्षेत्र जिसमें भारत का नॉर्थ ईस्ट का क्षेत्र पड़ जाता है और चौथा है सुंडालैंड जो आपको दक्षिणी निकोबार आइलैंड के दौरान देखने को मिलेगा। और इनका जो विस्तार है, भारत के जो दो जैव विविधता क्षेत्र है, चाहे वो इंडो बर्मा क्षेत्र हो चाहे सुंडालैंड हो, वो दक्षिण पूर्व एशिया तक विस्तारित है। इसके बारे में सामान्य तथ्य ये है। भारत में जैव विविधता शासन के गवर्नेंस के बारे में भी आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए। भारत का जैव विविधता अधिनियम 2002 नागोया प्रोटोकॉल, जो जैव विविधता पर एक महत्वपूर्ण प्रोटोकॉल है, के साथ घनिष्ठ तालमेल को दर्शाता है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है जैव विविधता पर सम्मेलन के प्रावधानों को लागू करना। जैव विविधता अभिसमय यानी कन्वेंशन, बायोडायवर्सिटी कन्वेंशन को भी आपको जानना चाहिए। क्या है ये? 5 जून उन्नीस सौ बयानवे को ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन में वैश्विक जैव विविधता अभिसमय पर संवाद किया गया और साथ ही राष्ट्रों द्वारा इस पर हस्ताक्षर भी किए गए। पृथ्वी सम्मेलन आपको पता है कब हुआ था? 1992 में हुआ था। यह अभिसमय उन्नीस उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ था। भारत 18 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को अभिसमय का एक पक्षकार बन गया। वर्तमान में इस अभिसमय के एक सौ छियानवे पक्षकार हैं। सीबीडी एक कानूनी रूप से बाध्यकारी संधि है और इसके तीन मुख्य उद्देश्य हैं। कौन कौन से तीन प्रमुख उद्देश्य हैं? उद्देश्य हैं इसके जैव विविधता का संरक्षण, जैव विविधता के घटकों का सतत उपयोग, आनुवंशिक संसाधनों के उपयोग से होने वाले लाभों का उचित और न्यायसंगत विभाजन। इसका सचिवालय कहाँ है? इसका सचिवालय है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं और हमारी आज की अगली खबर है पेरिस वैश्विक जलवायु वित्त पोषण शिखर सम्मेलन। इसके बारे में क्या यह हाल ही में चर्चा में क्यों रहा? हाल ही में पेरिस में एक नए वैश्विक वित्तीय समझौते हेतु शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है विकासशील देशों के लिए वित्तीय सहायता की कमी से निपटना। शिखर सम्मेलन की घोषणा United Nation Framework Convention on Climate Change के 27वें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में की गई थी। ये 27वां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहां पर किया गया था? ये इजिप्ट के इजिप्ट में हुआ था और इजिप्ट के शर्म अल शेख में इसकी आयोजन हुआ था। इस शिखर सम्मेलन में भारत के वित्त मंत्री भी शामिल हुए थे और इसमें किस तरह की घोषणा की गई थी इस शिखर सम्मेलन में? पेरिस वैश्विक जलवायु वित्त पोषण शिखर सम्मेलन कैसी घोषणा की गई? शिखर सम्मेलन में उभरती अर्थव्यवस्थाओं के लिए 200 बिलियन अमेरिकी डॉलर की अतिरिक्त ऋण क्षमता की वृद्धि की घोषणा की गई।
इसमें कई तरह की घोषणाएं की गई, अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय वित्त पोषण संस्थाओं ने घोषणा की कि जैसे विश्व बैंक ने द्वारा घोषणा की गई, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा घोषणा की गई। किस तरह की घोषणाएं हैं? जैसे विश्व बैंक ने चरम मौसम की घटनाओं के दौरान ऋण भुगतान को निलंबित करने के लिए आपदा भुगतान धाराएं प्रस्तुत की। यानी जब भी चरम मौसम की एक्सट्रीम वेदर की घटनाएं होंगी तब वो अपने ऋण भुगतान को निलंबित करने के लिए आपदा भुगतान धाराओं को अपनाएगा। इसी प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने कमजोर देशों के लिए विशेष आहरण अधिकारों में 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर के आवंटन की घोषणा की। विशेष आहरण अधिकार क्या है? ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा अपनाई गई एक अंतर्राष्ट्रीय प्रकार की मौद्रिक आरक्षित मुद्रा को संदर्भित करता है और सदस्य देशों के मौजूदा धन भंडार के पूरक के रूप में, उनके सप्लीमेंट के रूप में काम करता है। विशेष आहरण अधिकार, जिसको हम स्पेशल ड्राइंग राइट्स भी कहते हैं। इसी सम्मेलन के अंतर्गत सेन-, सेनेगल, जो पश्चिमी अफ्रीकी देश है, उसके लिए 2.5 बिलियन यूरो की एक नई जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप की घोषणा की गई, जिसका उद्देश्य है देश के विद्युत मिश्रण में नवीकरणीय ऊर्जा की हिस्सेदारी को बढ़ाना। शिखर सम्मेलन ने संकेत दिया है कि इस वर्ष लंबे समय से प्रशिक्षित, प्रतीक्षित, जिसका काफी समय से वेट किया जा रहा था, 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर का जलवायु वित्त लक्ष्य प्राप्त किया जाएगा। ये प्रतिबद्धता कब लाई गई थी, कब जाहिर की गई थी? वर्ष 2009 में कोपेनहेगन में United Nation Framework Convention on Climate Change COP 15 में की गई थी। जलवायु वित्त के बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यह स्थानीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय वित्त पोषण को संदर्भित करता है। सार्वजनिक, निजी और वित्त पोषण के वैकल्पिक स्रोतों को इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है और साथ ही यह जलवायु परिवर्तन को संबोधित करने वाले शमन एवं अनुकूलन कार्यों का समर्थन करता है। मिटिगेशन, शमन का मतलब है मिटिगेशन, यानी पर्यावरण के जलवायु परिवर्तन से होने वाले नुकसान को कम करने के प्रयास करना मिटिगेशन के अंतर्गत आता है, शमन के अंतर्गत आता है। भारत की क्या पहले हैं? भारत की एक महत्वपूर्ण पहल है राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन अनुकूलन कोष। कब स्थापित किया गया था इसको? वर्ष 2015 में इसको स्थापित किया गया था। विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों के प्रति संवेदनशील भारत के राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के लिए जलवायु परिवर्तन के अनुकूलन की लागत को पूरा करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। यानी भारत के ऐसे राज्य, ऐसे केंद्र शासित प्रदेश जो जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के प्रति ज्यादा संवेदनशील हैं, वे अनुकूलन उपायों को अपनाया जा सके, आने वाले प्रभावों के प्रति अपने आप को अनुकूलित कर सकें, उसकी लागत को पूरा करने के लिए इस कोष की स्थापना की गई थी। एक और महत्वपूर्ण पहल क्या है? स्वच्छ ऊर्जा, राष्ट्रीय स्वच्छ ऊर्जा कोष, नेशनल क्लीन एनर्जी फंड। इसे स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, cabinet committee of economic affairs की सिफारिश द्वारा वित्त विधेयक 2010-11 के माध्यम से स्थापित किया गया था। इसके वित्त पोषण का कार्य उद्योगों द्वारा कोयले के उपयोग पर लगने वाले प्रारंभिक कार्बन कर के माध्यम से किया गया था। इसे वित्त सचिव अध्यक्ष के रूप में के साथ एक अंतर मंत्रालय समूह द्वारा शासित किया जाता है। और जब हम बात करते हैं इसके उद्देश्यों की, तो इसका उद्देश्य है जीवाश्म और गैर जीवाश्म ईंधन आधारित क्षेत्रों में नवीन स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकी के अनुसंधान और विकास के लिए कोष प्रदान करना। इसी के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण फैसिलिटी आती है global environment facility. Global environment facility हाल ही में चर्चा में क्यों रही? क्योंकि हाल ही में ब्राजील में आयोजित चौसठवीं ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी परिषद की बैठक आयोजित की गई, इसलिए चर्चा में है। इसमें जलवायु, बायोडायवर्सिटी, प्रदूषण की समस्या से निपटने के प्रयासों में तेजी लाने के लिए 1.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर के संवितरण को मंजूरी दी गई, उसके वितरण को मंजूरी दी गई। बैठक के प्रमुख बिंदु क्या रहे? प्रमुख बिंदु ये रहे कि शासी निकाय जो इसकी गवर्निंग बॉडी है, उसका ये गवर्निंग बॉडी ने कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क के कार्यान्वयन को वित्त पोषित करने के लिए एक नए फंड, एक नई फंडिंग व्यवस्था ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड की स्थापना को मंजूरी दे दी। ये महत्वपूर्ण तथ्य है। किसको मंजूरी प्रदान की गई? ग्लोबल बायोडायवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड। निधि महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? ताकि ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी 8 अवधि, अवधि कब से कब तक है ये? जुलाई 2022 से जून 2026 के दौरान लगभग 50% संसाधन जैव विविधता से संबंधित कार्यों के लिए आवंटित किए जा सके। ये निधि क्या काम करेगी? 20% स्वदेशी लोगों एवं स्थानीय समुदायों, 25% ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी एजेंसियों को, 36% छोटे विकासशील द्वीपीय देशों को और 3% अल्प विकसित देशों को ये राशि आवंटित की जाएगी। ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी के बारे में सामान्य तथ्यों को जान लेना उचित रहेगा। ये जो फैसिलिटी है इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बानवे के रियो अर्थ समिट से एक दिन पहले की गई थी। यह एक प्रकार की निधि है, एक फंड है जो जैव विविधता के नुकसान, जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण, भूमि एवं महासागर स्वास्थ्य के शरण का सामना करने के लिए समर्पित है। इसकी एक अद्वितीय शासकीय संरचना है। इसकी शासकीय संरचना में एक विधानसभा परिषद, सचिवालय, 18 एजेंसियां, एक वैज्ञानिक और तकनीकी सलाहकार पैनल और एक मूल्यांकन कार्यालय सम्मिलित है। इसमें 5 प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करती है। कौन-कौन से 5 प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करती है? एक है पारा पर मिनामाता अभिसमय वर्ष 2013 में हस्ताक्षर किए, जिसको हस्ताक्षरित किया गया था और जो वर्ष 2017 में लागू हुआ था। दूसरा कौन सा है? स्थायी कार्बनिक प्रदूषकों पर स्टॉकहोम अभिसमय वर्ष 2001 में हस्ताक्षरित किया गया था और वर्ष 2004 में लागू हुआ था। इसी प्रकार से जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन।
जो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ था। चौथा कौन सा है? मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र अभिसमय यानी United Nation Convention to Combat Desertification, जिसे वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में अपनाया गया था। इसी प्रकार से जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क अभिसमय वर्ष उन्नीस सौ बानवे में हस्ताक्षरित और वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में जिसको लागू किया गया था। भारत सहित ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी, भारत सहित एक सौ चौरासी देश इसके सदस्य हैं और कितने सदस्य हैं? भारत सहित एक सौ चौरासी देश इसके सदस्य हैं। इसका सचिवालय कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। विश्व बैंक ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी के ट्रस्टी के रूप में काम करता है, जो global environment facility trust fund का प्रबंधन भी करता है। ये सारे महत्वपूर्ण तथ्य हैं और आपको एग्जामिनेशन के लिहाज से इन तथ्यों के बारे में पता होना चाहिए। इसकी ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी की जो परिषद है उसके सामान्य तथ्यों को जान लेने जान लीजिए। ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी के जो मुख्य शासी निकाय हैं, परिषद में मुख्य शासी निकाय है, कौन शासी निकाय है? ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी काउंसिल। परिषद में ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी सदस्य देशों के निर्वाचन क्षेत्रों द्वारा नियुक्त बत्तीस सदस्य शामिल हैं, जिसमें चौदह सदस्य विकसित देशों से हैं, सोलह सदस्य विकासशील देशों से हैं। साथ ही संक्रमण से गुजर रही अर्थव्यवस्थाओं जो ट्रांजिशनल पीरियड में है, वहां से दो सदस्यों को शामिल किया जाता है। भारत ने बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, नेपाल, मालदीव के साथ मिलकर ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी की कार्यकारी परिषद में एक स्थायी निर्वाचन क्षेत्र का गठन किया है। ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है। आगे देखते हैं, इस परिषद की वर्ष में दो बार बैठक होती है और ये जो परिषद है, जो ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी परिषद है, ये वित्त पोषित गतिविधियों के लिए परिचालन नीतियों के साथ कार्यक्रमों का विकास तथा उनको अपनाने के साथ उनका मूल्यांकन भी करती है। ग्लोबल एनवायरमेंट फैसिलिटी के बारे में ये कुछ सामान्य तथ्य थे। पिछले साल नवंबर दिसंबर 2023 में कॉप 28 यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 की बैठक हुई। कहां पर हुई? दुबई में हुई थी नवंबर दिसंबर महीने में, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण संकल्पनाएं भी उभर करके आई, जिससे हम ग्लोबल स्टॉक टेक एक महत्वपूर्ण संकल्पना है, तो उसी से संबंधित एक खबर है। United Nation Framework Convention on Climate Change में पार्टियों का 28वां सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? दुबई में। दुबई कहाँ है? संयुक्त अरब अमीरात में। इसके बारे में मुख्य विशेषताएं क्या रही कॉप 28 की? एक टर्म उभर करके आया, लॉस एंड डैमेज फंड। क्या है ये loss and damage fund? COP 28 के सदस्य देश जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का सामना कर रहे देशों को प्रतिपूर्ति प्रदान करने के उद्देश्य से लॉस एंड डैमेज फंड को संचालित करने के एक समझौते पर पहुंचे हैं। यानी जो देश जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का सामना कर रहे हैं उसे काउंटर करने के लिए, उसकी प्रतिपूर्ति करने के लिए, उसके नुकसान को एक पूरी उसकी आपूर्ति करने के लिए, नुकसान का भरण करने के लिए इस लॉस एंड डैमेज फंड पर एक समझौते पर पहुँचे हैं। United Nation Framework Convention on Climate Change तथा पेरिस समझौते के अनुरूप विश्व बैंक चार वर्षों के लिए फंड निधि का अंतरिम मेजबान होगा। ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है और आपको याद होना चाहिए एग्जामिनेशन के हिसाब से। सभी विकासशील देश आवेदन करने के लिए पात्र हैं तथा प्रत्येक देश को स्वेच्छा से योगदान देने के लिए आमंत्रित इसके अंतर्गत किया जाता है। वहीं अल्प विकसित देशों तथा लघु द्वीपीय विकासशील देशों के लिए फंड का एक विशिष्ट प्रतिशत निर्धारित इसके अंतर्गत किया गया है। कॉप 28 के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टर्म लगातार चर्चा में रही और उस टर्म का नाम है global stock take. Global stock take क्या है? ग्लोबल स्टॉक टेक वर्ष 2015 में पेरिस समझौते के तहत स्थापित एक आवधिक समीक्षा तंत्र है। इसका मतलब यह है कि वर्ष 2015 के पेरिस जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए थे, वे निर्णय, उन निर्णयों के के माध्यम से जो हमें लक्ष्य प्राप्त करने थे, उन लक्ष्यों को प्राप्त करने में हम कहाँ तक आगे बढ़े हैं, उसकी एक आवधिक समीक्षा होनी चाहिए, उसके एक पीरियड पर समीक्षा होनी चाहिए और इसी के लिए ग्लोबल स्टॉक टेक शब्द आया है। ग्लोबल स्टॉक टेक टेक्स्ट का पांचवा संस्करण कॉप 28 में जारी किया गया, जिसे बिना किसी आपत्ति के अपनाया गया। टेक्स्ट में, यानी ये जो ग्लोबल स्टॉक टेक टेक्स्ट है, इसमें वैश्विक तापमान में वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस के दायरे में रखने के लिए आठ कदम प्रस्तावित किए गए। कुछ कदमों की बात हम यहाँ भी करेंगे। कैसे कदम है? विश्व स्तर पर नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को तीन गुना करना। जो हमारी नवीकरणीय ऊर्जा है, जो हमारी रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता है, कैपेसिटी है, उसको तीन गुना करना और वर्ष 2030 तक ऊर्जा दक्षता, एनर्जी एफिशिएंसी सुधार की वैश्विक औसत वार्षिक दर को, वैश्विक औसत वार्षिक दर को दो गुना करना। इसके अलावा जो कोयला ऊर्जा को चरणबद्ध तरीके से बंद करने की दिशा के प्रयासों में तेजी लाना है। इसी तरह से शुद्ध शून्य उत्सर्जन, यानी जो हमारी ग्रीन हाउस गैसेस हैं, उनका उत्सर्जन हम शून्य स्तर पर ले जाएँ, जीरो कार्बन के उत्सर्जन उद्देश्य को हासिल कर लें, उसके लिए जरूरी है शून्य उत्सर्जन ऊर्जा प्रणालियों की दिशा में विश्व स्तर पर प्रयासों में तेजी लाना, शून्य और निम्न कार्बन ईंधन का उपयोग सदी के मध्य से पहले या उसके आसपास करना, ऊर्जा प्रणालियों में स्थिर जीवाश्म ईंधन के प्रतिस्थापन की दिशा में प्रयासों को बढ़ाने के लिए शून्य और निम्न उत्सर्जन प्रौद्योगिकियों में तेजी लाना भी इसका, इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण है। भारत का तर्क है कि उसे अपनी विकास संबंधी जरूरतों को पूरा करने के लिए अभी कोयले का उपयोग जारी रखने की जरूरत है और राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान यानी जो नेशनल डिटरमिन्ड कॉन्ट्रीब्यूशंस है उसका पालन करने के महत्व पर वो जोर देता है। कॉप 28 में लगभग 200 देश ऊर्जा प्रणालियों में जीवाश्म ईंधन से दूर जाने पर सहमत हुए। जीवाश्म ईंधन से दूर जाने पर सहमत क्यों हुए? क्योंकि आप जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में सबसे बड़ी भूमिका जीवाश्म ईंधन ही निभाते हैं। चार प्रमुख ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है और क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की जो भूमिका है इसकी 60% या प्लस भूमिका मानी जाती है और दूसरे नंबर पर मीथेन की भूमिका मानी जाती है। लेकिन मीथेन जलवायु ग्लोबल वार्मिंग है, ग्लोबल वार्मिंग में जो इसकी भूमिका है मीथेन की वो बहुत स्ट्रोंग इसलिए मानी जाती है क्योंकि ये जितनी मात्रा कार्बन डाइऑक्साइड की वैश्विक तापन उत्पन्न करने में है, कार क्लोरो इसकी मीथेन की जो भूमिका है उतनी ही मात्रा 80 गुना ज्यादा शक्तिशाली होती है वैश्विक तापन के प्रभाव को उत्पन्न करने के लिए। इस सौदे का जो उद्देश्य है, इस सौदे का उद्देश्य है नीति निर्माताओं और निवेशकों को यह संकेत देना कि दुनिया जीवाश्म ईंधन से अलग होने के लिए प्रतिबद्ध है। हालाँकि विकासशील और गरीब देश कॉप 28 में ग्लोबल स्टॉकटेक टैक्स के नवीनतम प्रारूप पर असंतोष व्यक्त कर रहे हैं और महत्वपूर्ण बदलावों की भी मांग कर रहे हैं, यानी विकासशील देशों द्वारा इस पर कई प्रकार के सवाल भी खड़े किए गए हैं। भारत सहित कई देश मीथेन उत्सर्जन में कटौती के किसी भी आदेश का अत्यंत विरोध कर रहे हैं क्योंकि इसका एक प्रमुख स्रोत कृषि और पशुधन है। यानी मीथेन की स्तर में जो कटौती के लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, भारत जैसे विकासशील देश उसका विरोध कर रहे हैं। जैसे मीथेन एक तो पशुधन से इसका उत्सर्जन होता है, जैसे चावल की खेती से भी इसका बहुत बड़े स्तर पर उत्सर्जन होता है। तो अगर इस, इस पर किसी प्रकार का नियंत्रण अपनाया जाता है तो भारत में न केवल पशुपालन प्रभावित हो सकता है बल्कि चावल की खेती भी प्रभावित हो सकती है और इसलिए भारत जैसे विकासशील देश इसका विरोध भी कर रहे हैं। वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा दक्षता प्रतिज्ञा क्या है? हस्ताक्षरकर्ता वर्ष 2030 तक दुनिया की स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादन क्षमता को कम से कम 11,000 गीगावाट की तीन गुना करने, 11,000 गीगावाट तक तीन गुना करने और 2030 तक हर साल ऊर्जा दक्षता सुधार की वैश्विक औसत वार्षिक दर को लगभग 2% से दोगुना करके 4% से अधिक करने तथा मिलकर काम करने के लिए प्रतिबद्ध है। इस तरह की बातें ऊर्जा दक्षता प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा के अंतर्गत की गई। कॉप 28 के लिए वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा क्या है? इसमें 66 राष्ट्रीय सरकारी हस्ताक्षरकर्ता शामिल हैं जो वर्ष 2050 तक 2022 के स्तर के सापेक्ष वैश्विक स्तर पर सभी स्तरों में शीतलन संबंधी उत्सर्जन को कम से कम अड़सठ प्रतिशत तक कम करने के लिए मिलकर काम करने के लिए प्रतिबद्ध है। एक और महत्वपूर्ण घोषणा है कोप 28 के अंतर्गत, क्या है? ट्रिपल न्यूक्लियर एनर्जी की घोषणा। इसके अंतर्गत क्या कहा गया है? कोप 28 में शुरू की गई घोषणा का लक्ष्य वर्ष 2050 तक वैश्विक परमाणु ऊर्जा दक्षता को तीन गुना करना है। वैश्विक परमाणु ऊर्जा दक्षता को तीन गुना करने का लक्ष्य क्यों रखा गया है? क्योंकि परमाणु ऊर्जा को एक स्वच्छ ऊर्जा की कैटेगरी में रखा जाता है, यानी वो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन करने पर काफी लगाम लगा सकती है। अगर हम अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं को परमाणु ऊर्जा पर बेस करते हैं तो वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी आने की संभावना है। ये पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण खबरें थी, पहला एपिसोड था। अगले एपिसोड में हम अन्य खबरों को कवर करने का प्रयास करेंगे ताकि पर्यावरण से संबंधित आपके संपूर्ण सभी पक्ष तैयार हो सके और जून 2024 में यूपीएससी की होने वाली परीक्षा में इनसे संबंधित आपका कोई भी प्रश्न गलत ना हो, आपका प्रदर्शन बेहतर हो सके। इसी को ध्यान में रखते हुए current affairs revision series 2024 की शुरुआत की गई है। उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। फिर से मिलते हैं एक नए सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।